आज हम बनाएंगे पाइनपल का हल्वा इसके लिए हमने एक ग्लास पाइनपल का जूस ले लिया है जिसे हमने प्रेस् पाइनपल को काट के पीस के चान के निकाल लिया है इस तरह से और ये 3-4 कापी पाइनपल की इस तरह से बारिक-बारिक काट लिया है ये एक कप से थोड़ा कम सूजी ले लिया है कड़ाई में एक टेबल स्पून घी डाल दिया है अब ये सूजी डाल देंगे और इसे बुनेंगे घी अगर कम लगे तो थोड़ा और डाल देंगे ये देखिए इसे घी इतना डाले कि सूजी कुछ इस तरह से सिखे ये देखिए इसे धीमी आज पे सिखे पाइनपल का सीजन स्टार्ट हुआ है तो फिर हम पाइनपल से बिल्कुल नया पाइनपल का हलवा बनाएंगे जयमानों को खिलाएंगे, घरवाले को खिलाएंगे बहुत अच्छा लगेगा, सबको बहुत पसंद आएगा इसे धीमी आज पे लाल होने तक सेके इदे कि इस तरह से जैसे हम हलवा बनाते उसी तरह से बनेगा बस पानी की जगा हम पाइनपल जूस का इस्तिमाल करेंगे इसे हम अच्छी तरह से सेकेंगे आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं, लेकिन सूजी से इसका टेस ज्यादा अच्छा आएगा 3 फोर्थ कप सूजी लिया था, इसलिए हम आधा कप चीनी ले लेंगे ऐसे हम बराबर चीनी लेते हैं हलवा में इसमें पाइनपल जूस इस्तिमाल कर रहे हैं इसलिए हम थोड़ा कम चीनी लेंगे सूजी को हलका गुलाबी होने तक सेकें करें सूजी इस तरह से सीख चुकी है देखिए इसमें से खुजबू भी आ रहा है बलकुल अब इसमें ये पाइनपल के पीचेष डाल देंगे इसे थोड़ा सेख लेंगे साथ में कितना सुंदर पलर आया इसका अब इसमें ये पाइनपल जूस डाल देंगे ग्यास को धुम्य आपकी रहने तेंगे गूल डालते ही से मिक्च करेंगे अब इसमें डालेंगी चीनी आधक अब चीय है 員 डालके से मिक्स करें मीडियम फ्लेम मेसे पकाएं ग्यास को तेज ना करें इसका पाणी शूबने दें ये इस तरह से हो गया है ये दिखिए हल्वा बिल्कुल रेडी है ये इसको बन कर दे अगर आप मीठा जादा खाते हो तो इसमें थोड़ी चीनी और डाल सकते हैं ये तो ये खटा मीठा बहुत ही टेसी लगेगा काने में पाइनपल ऐसे बहुत मीठा था अगर पाइनपल ज कटे वे बादाम और पिस्टे डालके इसे सर्प करें ये खाने में बहुत ही स्वाद लगेगा बनाने में भी आसान है कुछ अलग लगेगा पाइनपल के सीजन में ये बनाएं और घर पे और मेहमानों को खिलाएं